नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं आपके साथ दिनेश कुमार। हमारे खास प्रोग्राम रंग बदलती राजनीति में दर्शकों आप सभी का स्वागत है। जी हां, आज बात करेंगे रंग बदलती राजनीति में किस प्रकार से दिल्ली की राजनीति पिछले 11 सालों में एक तरीके से परिवर्तित हो चुकी है। जी हां, भ्रष्टाचार के खिलाफ बड़ी लड़ाई लड़कर दिल्ली के मुख्यमंत्री बनने वाले kejriwal अब क्या भ्रष्टाचार के आरोपों में खुद जेल की सलाखों के पीछे जाएंगे? ये सबसे बड़ा सवाल है। जी हाँ, जैसे कि कहा जाता है राजनीति में कुछ भी परमानेंट नहीं है, ये वही लग रहा है कि अब kejriwal जो कि बड़े-बड़े दावे करके दिल्ली की सियासत में आसीन हुए थे, अब उनका सियासी रंग बदलता जा रहा है और यहाँ से kejriwal की पार्टी पर एक ऐसा खतरा मंडराता जा रहा है जिसके आधार पर आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव या आम चुनाव में क्या स्थिति रहने वाली है, ये शायद kejriwal को भी अंदाज नहीं है। रंग बदलती राजनीति के इस खास कार्यक्रम में मेरे साथ मौजूद है मेरे खास सहयोगी अक्षय अग्रवाल। अक्षय, बहुत बहुत स्वागत है आपका। अक्षय, पहला सवाल ये रहेगा कि kejriwal के ऊपर जो ED की तलवार अब लटकती नजर आ रही है, क्योंकि ED हर हाल में तीसरा समन जारी करने के बाद पूछताछ करना चाहती है, तो क्या kejriwal का जो अब आगे आने वाला सियासी करियर है वो यहाँ पर ढलान में आ चुका है, एक तरीके से अंधकार में आ चुका है?
देखिए दिनेश, इसमें मुझे लगता है दो चीज़ें। सबसे पहले तो जिस तरह से आपने सवाल किया कि क्या अब kejriwal का जो राजनीतिक भविष्य है क्या वो अपने ढलान की ओर बढ़ रहा है, और दूसरा मुझे यहाँ पर लगता है कि जिस तरह से ईडी का रुख यहाँ पर अब देखने को मिला है, मुझे लगता है हमें वो भी समझने की जरूरत है, क्योंकि जिस तरह से ईडी ने तीस अक्टूबर को पहला समन जारी कर दो नवंबर को kejriwal को पेशी के लिए बुलाया था, जिस पर kejriwal पेश नहीं हुए थे। उसके बाद जब ईडी ने दूसरा जो समन arvind kejriwal के नाम का अट्ठारह दिसंबर को जारी किया, तो इन दोनों समनों के बीच में काफी अंतर था, जो करीब डेढ़ महीने से भी ऊपर का था। लेकिन जब दूसरे समन पर भी kejriwal पेश नहीं हुए तो ईडी ने तीसरे समन में वक्त बिल्कुल नहीं लिया, केवल चार ही दिन, जहां अट्ठारह दिसंबर को ईडी ने दू-, दूसरा समन यहां पेश किया था, उसके बाद बाईस दिसंबर को तीसरा समन पेश कर दिया। इसका मतलब यह था कि ईडी इस मामले में arvind kejriwal से अब मुझे लगता है कि जवाबदेही चाहता है, और इस बात को लेकर ईडी अब बहुत ही ज्यादा सख्त arvind kejriwal को लेकर होने वाली है। और जिस तरह से आपने यहां पर सवाल किया कि क्या उनका राजनीतिक भविष्य ढलान की ओर है, तो मुझे लगता है कि जिस तरह से ईडी का रवैया देखने को मिला है, मुझे लगता है यहां पर कि ईडी ने जिस तरह से दूसरा और तीसरे समन में वक्त नहीं लिया, मुझे यहां पर यह लगता है कि इस ईडी के वक्त ना लेने से हम समझ सकते हैं कि ईडी इस मामले में और भी ज्यादा गंभीर arvind kejriwal को लेकर हो गई है। ऐसे में अब arvind kejriwal अगर पेश नहीं होते तो उनके ऊपर गिरफ्तारी की तलवार भी लटक रही है। इसके अलावा अगर वे पेश भी हो जाते हैं तो जल्द ही उनकी गिरफ्तारी वैसे भी हो सकती है, जैसी चार अक्टूबर को हमें संजय सिंह की गिरफ्तारी देखने को मिली थी। ऐसे में अगर arvind kejriwal की गिरफ्तारी होता है तो निश्चित रूप से उनका जो राजनीतिक भविष्य है वो जहां सूरज की तरह उगता जा रहा था, चढ़ता एक पहाड़ पर जा रहा था, वो मुझे लगता है ढलान की ओर बिल्कुल जा रहा है।
बिल्कुल, और जिस तरीके से ईडी यहाँ पर तत्परता दिखाते हुए 19 दिसंबर को दूसरा समन जारी करती है, लेकिन 21 दिसंबर को उसी समन का जवाब देने के लिए Arvind Kejriwal को बुलाया जाता है। 20 दिसंबर को अपने विपश्यना शिविर को ज्वाइन करने के लिए Arvind Kejriwal दिल्ली से पंजाब निकल जाते हैं, लेकिन ईडी फिर तत्परता दिखाती है और 23 दिसंबर को तीसरा समन जारी कर दिया जाता है। तो क्या ये जो तत्परता है अक्षय यहाँ पर, ये जो ईडी की तरफ से दिखाई जा रही है, जिस प्रकार Arvind Kejriwal के आरोप रहे हैं कि ये पूरा मामला राजनीति से प्रेरित है, क्या यहाँ पर केंद्र सरकार की तरफ से ईडी को हथियार बनाकर निशाना Arvind Kejriwal को बनाया जा रहा है?
देखिए, मुझे लगता है ये केवल एक आरोप लगाने वाली बात है जो विपक्ष और मुख्य रूप से आम आदमी पार्टी के द्वारा कही जा रही है, क्योंकि आप ये देखिए कि जिस तरह से लगातार ये आरोप आम आदमी पार्टी के द्वारा ईडी पर लगाया गया कि केंद्र ने हथियार यहाँ केंद्रीय जांच एजेंसियों को हमारे खिलाफ बना लिया है, क्योंकि केंद्र या कहीं की बीजेपी 2024 के लोकसभा चुनावों से डर गई है। तो ऐसे में हमें चार्जशीटों को बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए कि चार्जशीट संजय सिंह के मामले में ईडी कोर्ट में दायर कर चुकी है। वो चार्जशीट जिसमें बयासी लाख रुपए बयासी लाख रुपए के चंदे का जिक्र है। इसके अलावा यहाँ पर तमाम ऐसी चीजें हैं जो यहाँ पर आम आदमी पार्टी और दिल्ली सरकार को कटघरे में खड़ा करते हैं। आप ये देखिए कि जब ये पूरा मामला दिल्ली की नई आबकारी नीति से जुड़ा हुआ है, यहाँ पर घोटाले के आरोप लगे थे मुख्य सचिव के द्वारा। मुख्य सचिव ने पत्र लिखकर यहाँ राज्यपाल विनय सक्सेना को सौंपा। विनय सक्सेना ने यहाँ ईडी सीबीआई की सिफारिश की जांच की सिफारिश की थी। ऐसे में आप ये देखिए कि अगर घोटाला नहीं हुआ, अगर केवल यहाँ पर आम आदमी पार्टी को फंसाया जा रहा है, तो दिल्ली सरकार ने मुख्य जो यहाँ पर शराब नीति थी, आबकारी नीति थी, उसे वापस क्यों लिया? कहीं ना कहीं यहाँ सरकार को भी लगा होगा कि ऐसा कुछ यहाँ लूप होल निकल गया है जिसके जरिए घोटाले की जो बात है वो निकल करके बाहर चली गई है, वो केंद्रीय जांच एजेंसियों तक चली गई है, इसीलिए अब उसको बचाने के लिए यहाँ वापस लिया। आखिर ऐसा क्या अकाल मैं कहूंगा आ पड़ा था आम आदमी पार्टी के सामने कि उसे यहाँ पर जो नई आबकारी नीति उसे वापस लेना पड़ा था। तो यहाँ पर कई ऐसी चीजें हैं जो ईडी ही नहीं Arvind Kejriwal और उनकी आम आदमी पार्टी को भी सवालों के कटघरे में खड़ा करती है।
बिल्कुल बिल्कुल, इंडिया गठबंधन का एक हिस्सा भी है, जिस प्रकार से 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए पूरी विपक्षी पार्टियों को एकजुट करने का काम कांग्रेस पार्टी करती नजर आई है और उसमें Arvind Kejriwal भी शामिल है। Arvind Kejriwal ने जिस प्रकार से 19 दिसंबर को हुई ईडी जो इंडिया गठबंधन की जो मीटिंग थी उसमें हिस्सा लिया और उसके बाद 20 तारीख को तत्परता दिखाते हुए विपश्यना शिविर के लिए चले गए। लेकिन Arvind Kejriwal ने जो दूसरा समन जारी हुआ था अक्षय, उसमें यह लगातार आरोप लगाया कि ईडी ने यह स्पष्ट नहीं किया है कि मुझसे किस आधार पर पूछताछ करना चाहते हैं, क्या दिल्ली के मुख्यमंत्री के तौर पर बुलाना चाहते हैं, क्या आम आदमी पार्टी के संयोजक के तौर पर बुलाना चाहते हैं, क्या मुझे दिल्ली के जो है एक तरीके से जो मैं कुर्सी को संभाल रहा हूं उस आधार पर बुलाना चाहते हैं, या फिर एक तरीके से मुझे गवाह के तौर पर बुलाना चाहते हैं। यह समझ नहीं आया अभी तक Arvind Kejriwal को कि क्या जवाब दिया जाए।
देखिए, ये तो Arvind Kejriwal के ऊपर, मुझे लगता है कि Arvind Kejriwal के ऊपर निर्भर करता है, क्योंकि यहाँ पर केवल ईडी या अन्य किसी केंद्रीय जांच एजेंसी की बात नहीं है। आप मान लीजिए पुलिस अगर किसी व्यक्ति को पूछताछ के लिए संपर्क करती है कि आप आइए थाने में, हमें आपसे पूछताछ करनी है, तो यहाँ पुलिस उसे ये नहीं बताएगी कि हम उस शख्स को जिसको हम पूछताछ के लिए बुला रहे हैं हम उस पर शक कर रहे हैं या हम उससे केवल कुछ चीज़ें जानना चाहते हैं जिसके आधार पर हम अपनी छानबीन करेंगे। तो ये तो चीज़ बताया नहीं जाता बिल्कुल भी। और इसका मतलब यही निकलता है Arvind Kejriwal जो ये बात कह रहे हैं कि अगर हम इसको एक साधारण केस से देखें तो पुलिस जिस व्यक्ति को पूछताछ के लिए बुलाती है, पुलिस पूछताछ करने के लिए जब उसको बुलाएगी ये तो पुलिस कहेगी नहीं कि आप जरा आ जाइए और हम पर आपको आ, आप पर हमें शक है तो आप जरा आ जाइए, आपकर आकर हमसे बात कर लीजिए। तो मुझे लगता है ये बिल्कुल ही बेतुकी बात मुझे यहाँ पर Arvind Kejriwal की नजर आ रही है, क्योंकि Arvind Kejriwal एक पढ़े लिखे समझदार आदमी है, आईएएस में रह चुके हैं, आईआरएस में भी रह चुके हैं, यहाँ पर देश की सबसे बड़ी परीक्षाओं में से एक है जो उन्होंने दी है, उसके बाद पास भी हुए और यहाँ पर सेवा भी देश के लिए कर चुके हैं और अब मुख्यमंत्री भी 10 साल लगभग उन्हें हो चुके हैं तो मुख्यमंत्री की पद को संभालते हुए दिल्ली के। ऐसे में इस तरह की बात कहने का Arvind Kejriwal का यही मतलब निकलता है कि केवल यहाँ पर बहाना एक तरह से Arvind Kejriwal के द्वारा दिया जा रहा है, क्योंकि kejriwal भी कहीं ना कहीं इस बात से भलीभांति परिचित है कि उनसे सामान्य तौर पर पूछताछ होगी और इस सामान्य पूछताछ में उन पर जो शक की तलवार है वो ईडी की पूरी तरह से लटकी हुई है। जब उनके करीबी मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया जा चुका है, सत्येंद्र जैन को, संजय सिंह को गिरफ्तार किया जा चुका है, तो यहां पर इस बात में तो कोई दोहराई है ही नहीं कि Arvind Kejriwal को अगर पूछताछ के लिए ईडी बुला रही है तो किस यहां पर माइंडसेट से बुलाया जा रहा है। तो मुझे लगता है यहां पर Arvind Kejriwal के द्वारा जो ये बात कही जा रही है ये केवल एक यहां पर बहाना मुझे लगता है बनाया जा रहा है।
बिल्कुल, तो जिस तरीके से ईडी ने तीसरा समन अब जारी कर दिया है और 3 जनवरी वो तिथि निर्धारित की गई है जिस दिन Arvind Kejriwal यहां पर ईडी के सवालों का सामना करने के लिए उनके सामने होंगे। बहरहाल इससे खास रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।